ये है स्प्लैश टेट्रा ये फिश की प्रजाती पानी के बाहर अंडे देती है ताकि अंडे शिकारियों से बचे रहें अंडे देने के लिए ये जोड़ी पहले एक पत्ती ढूंटी है फिर मेल अपनी लंबी पूंच की मदद से फीमेल को अपने साथ पत्ती पर ले जाता ह यहां दोनों 3-4 सेकंड टपाटप करते हैं इतनी देर में फीमेल 8-12 अंडे देती है जो जेल में लिप्टे रहते हैं इधर मेल अंडे फर्टिलाइज करने लगता है ये प्रोसेस तब तक चलता है जब तक 150-200 अंडे ना हो जाए फिर फीमेल चली जाती है लेकिन अभी मे मेल सिर्फ उन अंडे पर पानी की बोचार मारकर अंडे को धूप से बचाता है मेल पानी के सरफेस पे पूछ मारता है और पानी सीधा अंडों पर गिरता है ये निशाना एकदम सटीक होता है ये तब तक चलता है जब तक बच्चे अंडों से बाहर ना आ जाए और तीसरे दिन बच्चे अंडे से निकल कर सीधा पानी में गिर जाते हैं